नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को लेकर बड़ी अपडेट सामने आ गई है, जहां सीधी तस्वीरें माउंट एलिजाबेथ ऑर्गेट हॉस्पिटल से सामने आई है, जहां लालू प्रसाद यादव को ऑपरेशन थिएटर में ले जाया जा रहा है। बता दें कि आज लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट होना है, जहां उनके दूसरी नंबर की बेटी जो सिंगापुर में ही रहती है, डॉक्टर rohini acharya, आज वो अपने पिता को किडनी डोनेट करने जा रही है। दोनों को हॉस्पिटल में भर्ती कर लिया गया था। तीन दिसंबर को ही लालू प्रसाद यादव को तमाम टेस्ट करने के लिए और ऑब्जर्वेशन में रखने के लिए भर्ती कराया गया था। वहीं अब जो ताज़ा तस्वीर है वो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। देखिए, लालू प्रसाद यादव को ऑपरेशन थिएटर के अंदर ले जाया जा रहा है। साथ ही साथ एक बेहद ही भावुक कर देने वाली तस्वीर भी सामने आई है, जिस तस्वीर में Misa Bharti अपने पिता लालू प्रसाद यादव के पास बैठकर उन्हें बस देख रही है, मुस्कुराकर उन्हें हिम्मत देने की कोशिश कर रही है और उनके ऑपरेशन से पहले उनसे बातचीत कर रही है। मी, लालू प्रसाद यादव की दोनों बेटियां सिंगापुर में ही मौजूद है, जहां उनकी बड़ी बेटी Misa Bharti उनके साथ दिल्ली से सिंगापुर गई, तो वहीं rohini acharya आज उन्हें अपना किडनी डोनेट करने जा रही है। ऑपरेशन बस अब शुरू होने वाला है, जिसके बाद किडनी ट्रांसप्लांट होगा और उसके बाद की स्थिति डॉक्टरों के द्वारा वो सिंगापुर पर टिकी हुई है। लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य को लेकर पूरा bihar चिंतित है, जहां उनके सिंगापुर जाने से पहले आरजेडी के वरिष्ठ नेताओं से लेकर कार्यकर्ताओं और समर्थकों ने दिल्ली स्थित Misa Bharti के सरकारी आवास पहुंचकर उनसे मुलाकात की, उनके मंगल स्वास्थ्य की कामना की गई, उनका हालचाल लिया गया और सबने इसी बात की उम्मीद जताई कि वो जल्द स्वस्थ होकर सकुशल इंडिया वापस आ जाएंगे। और अब पूरा लालू परिवार सिंगापुर में मौजूद है, जहां उनकी पत्नी राबड़ी देवी के साथ उनके दोनों बेटे तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव भी सिंगापुर पहुंचे हैं। आरजेडी के नेताओं की बात की जाए तो लालू प्रसाद यादव के बेहद करीबी और उनके पूर्व ओएसडी भोला यादव, साथ ही साथ आरजेडी एमएलसी सुनील सिंह भी सिंगापुर में मौजूद है। सभी को लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य की बेहद फिक्र हो रही है। bihar में Lalu Yadav के मंगल स्वास्थ्य की कामना की जा रही है और इसी कड़ी में कई जगहों पर पूजा अर्चना और हवन कराए जा रहे हैं ताकि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। बता दें कि लालू प्रसाद यादव बीते कई वक्त से मल्टीपल ऑर्गन डिसऑर्डर की बीमारी से जूझ रहे हैं, जहां उन्हें एक दर्जन से भी अधिक बीमारियां हैं। सबसे पहले उनका इलाज दिल्ली के एम्स अस्पताल में चला और वहां से उन्हें जब सलाह दी गई सिंगापुर जाने की तो उन्होंने अपना पासपोर्ट रिलीज करवाकर सिंगापुर जाकर अपने तमाम चेकअप करवाए, जहां डॉक्टरों ने उन्हें किडनी ट्रांसप्लांट कराने की सलाह दी है। और आज बेहद अहम दिन है bihar की राजनीति के लिए, जहां एक तरफ कुढ़नी विधानसभा सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ पूरे bihar की जो नजर है वो लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य पर टिकी हुई है, उनकी किडनी ट्रांसप्लांट पर टिकी हुई है। और अब Misa Bharti जो कि हमेशा से राजनीति में भी सक्रिय रही हैं, राज्यसभा सदस्य हैं, लालू परिवार में सबसे बड़ी बेटी है वो, लालू प्रसाद यादव की पहली बेटी है वो, हमेशा अपने पिता की छाया बनकर वो उनके इर्द गिर्द रहती हैं। दिल्ली में वो अपने पिता को, लालू प्रसाद यादव को अपने पास ही रखती है जब से उनकी तबीयत बिगड़ी है और आज वो सिंगापुर में है। और ऑपरेशन थिएटर में जाने से पहले ये बाप बेटी की जो तस्वीर है वो बेहद भावुक कर देने वाली है, क्योंकि lalu Prasad Yadav का जो स्वास्थ्य है वो दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है। उनकी उम्र लगभग 75 साल के आसपास हो चुकी है और पूरा लालू परिवार Lalu Yadav के स्वास्थ्य को लेकर बेहद सजग है, चिंतित है। और ये तस्वीर किसी को भी भावुक कर सकती है, जहां एक बेटी अपने पिता को इस बात का हौसला दे रही है, इस बात की हिम्मत दे रही है कि कुछ भी नहीं होगा, सब अच्छा होगा और किडनी ट्रांसप्लांट के बाद सब कुछ और भी ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, Lalu Yadav पहले से ज़्यादा स्वस्थ हो पाएंगे। यहाँ तक कि rohini acharya ने भी आज सुबह सुबह एक ट्वीट किया था अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से, जहां उन्होंने कहा था कि मुझे गुड लक चाहिए सबका, मैं रेडी हूं रॉक एंड रोल करने के लिए। उन्होंने ये दिखाने की और दर्शाने की कोशिश की थी कि वो हिम्मत नहीं हार रही, उनके अंदर बेहद हौसला है और अपने पिता के लिए जो उन्होंने कदम उठाया है वो बेहद गर्व महसूस करवाने वाला कदम है। और अब ये जो दूसरी तस्वीर है वो सिंगापुर के माउंट एलिजाबेथ ऑर्किड हॉस्पिटल से सामने आई है, जहां Misa Bharti की Operation से पहले उनकी मुलाकात उनके पिता लालू प्रसाद यादव से हो रही है। तो फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।